इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
SBL Mercurius Solubilis Dilution को मर्क्यूरियस हाइड्रोजाइरम या आमतौर पर क्विकसिल्वर कहा जाता है। यह उपाय अवक्षेपित पारा के पाउडर से बनाया जाता है, जो इस दवा को सुरक्षित होने के साथ साथ एक बेहतरीन चिकित्सीय दवा भी बनाता है। यह उन लोगों के लिए उपयुक्त है जिनका व्यवसाय आग या धातु ढलाई के पास काम करने से संबंधित है। बुखार के दौरान होने वाले पसीने से राहत नहीं मिलती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, दिन और रात के दौरान पसीना या नाक से खून आना और ठंडे और नम मौसम में बिस्तर की गर्मी को कम करता है। दो, सांसों की दुर्गंध और स्राव तथा दुर्गंध को दूर करता है। तीन, ये बालों के झड़ने और सिर पर तैलीय पसीने को नियंत्रित करने में मदद करता है। चार, सिर की त्वचा पर सूजन और चुभने वाली जलन को कम करता है। पाँच, चक्कर और सिरदर्द में मदद करता है। छह, यह आंखों में जलन और संक्षारक स्राव से राहत दिलाता है। सात, नाक से खून आना, बदबूदार और खूनी स्राव, नाक की हड्डियों की सूजन और विनाश, धूप में बाहर जाने पर छींक आना आदि के लिए अच्छा इलाज है। आठ, बाहरी नलिका में होने वाले फोड़े को कम और शांत करता है। नौ, स्पर्श से पेट की संवेदनशीलता कम हो जाती है और आपको लगातार भूख का एहसास होता है। दस, रात में हाथों के कांपने और पक्षाघात या अंगों में हड्डियों के दर्द से निपटने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।